हेलो फ्रेंड, vinitavlog में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ हरे मटर की घुघनी की रेसिपी। ये रेसिपी ताज़े हरे मटर से बनाई जाती है। सर्दियों में हरे मटर आसानी से मिल जाते हैं, तो इसे सुबह के नाश्ते या शाम के टी टाइम में बना सकते हैं। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। हरे मटर की घुघनी बनाने के लिए सबसे पहले हम पैन को गरम करेंगे। अब इसमें दो से तीन चम्मच तेल डालें। तेल के गर्म होते ही आधा चम्मच जीरा डालें और जीरा के चटकते ही हींग डालें। हींग डाइजेशन में हेल्प करता है, इसलिए इसे ज़रूर डालें। अब यहाँ जाएगा दो हरी मिर्च बारीक कटा हुआ और एक बारीक कटा हुआ प्याज। इसे कलर चेंज होने तक भून लेंगे। प्याज का कलर चेंज हो गया है। अब इसमें डालेंगे आदि और लहसुन का पेस्ट। इसे भी थोड़ी देर भून लेंगे। अब यहाँ जाएगा ये एक कटोरी हरे और ताज़े मटर। यहाँ ताज़े मटर का ही इस्तेमाल करें, फ्रोज़न मटर से इसका टेस्ट अच्छा नहीं आता है। अब इसे थोड़ी देर भून लेंगे और अब यहाँ पर ढक्कन लगा देंगे ताकि मटर हल्का सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए मटर हल्का सॉफ्ट हो गया है। यहाँ पर फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे। अब इस स्टेज पर हम डालेंगे स्वादानुसार नमक, यानी आधा चम्मच नमक। अब इसमें जाएगा हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, साथ ही जाएगा एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और पाँच से सात मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। मटर पक चुका है। अब इसमें डालेंगे बारीक चॉप किया हुआ हरा धनिया। इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब गैस को ऑफ कर लेते हैं और इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है, रेसिपी पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो ये लीजिए मटर की घुघनी बनकर तैयार हो गए हैं। इसे आप चाय के साथ ले सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं और जल्दी बन जाते हैं। Thank you.